प्रश्न नंबर एक, दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का प्राकृतिक स्रोत नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से मिल्क यानी दूध, यह विटामिन ए का प्राकृतिक स्रोत नहीं है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों गाजर, आम तथा पपीता ये तीनों ही विटामिन ए के प्राकृतिक स्रोत होते हैं। दोस्तों दूध यह विटामिन ए का प्राकृतिक स्रोत नहीं होता। दोस्तों विटामिन ए दूध में बहुत अल्प मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है तो आप बताएंगे। दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम दोस्तों होता है रेटिनॉल। क्या होता है दोस्तों? विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। दोस्तों विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है तो आप बताएंगे। विटामिन ए की कमी से दोस्तों रतौंधी नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो। दोस्तों प्रश्न नंबर दो है हमारा, निम्न में से कौन एक ऐसा पदार्थ है जो कि समुद्र में बहुतायत से प्राप्त होता है और एक विशिष्ट कमी वाली व्याधि में दिया जाता है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से आयोडीन, यह दोस्तों समुद्र में बहुतायत से प्राप्त होता है और दोस्तों इसकी कमी से मनुष्य में घेंगा रोग हो जाता है। कौन दोस्तों? इसकी कमी से मनुष्य में घेंगा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन ऊर्ध्वपातन कर सकता है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से अमोनियम क्लोराइड दोस्तों ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन कर सकता है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन के बारे में। दोस्तों सब्लिमेशन क्या होता है? किसी पदार्थ को गर्म करते हैं तो वह पदार्थ ठोस सीधा गैस में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। दोस्तों ठोस carbon dioxide, ammonium chloride, iodine, aluminium chloride, naphthalene तथा एंथ्रासीन आदि दोस्तों ऊर्ध्वपातन की क्रिया करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सी विधि जल को पंकिल जल यानी मड वाटर से अलग करती है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से निस्यंदन विधि यानी फिल्ट्रेशन टेक्निक यह जल को पंकिल जल यानी मड वाटर से अलग करती है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाए। दोस्तों मड वाटर यानी कीचड़ युक्त जल से जल को अलग करने के लिए कीचड़ युक्त जल को किसी विशेष फिल्टर पेपर से छानते हैं। इस फिल्टर पेपर से एक निश्चित आकार से अधिक आकार के कण नहीं गुजर सकते। इस प्रक्रिया को दोस्तों फिल्ट्रेशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन नाभिकीय विखंडन में मंदक का कार्य करता है? दोस्तों निम्नलिखित में से भारी जल यानी हेवी वाटर, दोस्तों हेवी वाटर जो होता है यह नाभिकीय विखंडन में मंदक यानी मॉडरेटर का कार्य करता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों नाभिकीय विखंडन के अंतर्गत बहुत से तेज गति वाले न्यूट्रॉनों को धीमा करने के लिए तथा समान रूप से बनाए रखने के लिए न्यूट्रॉनों की गति को नियंत्रण करने की आवश्यकता होती है। इसके लिए भारी परमाणु वाले पदार्थों का प्रयोग करते हैं, जैसे दोस्तों हाइड्रोजन, ग्रेफाइट, हैवी वाटर तथा बेरिलियस इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः, उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण का कोड नाम क्या था? दोस्तों उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत द्वारा किए गए परमाणु परीक्षण का कोड नाम था दोस्तों ऑपरेशन शक्ति। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों 2 मई उन्नीस सौ अंठानवे में, कब दोस्तों? 2 मई उन्नीस सौ अंठानवे में राजस्थान के पोखरण में, कहाँ दोस्तों? राजस्थान के पोखरण परमाणु रेंज में दूसरा परमाणु परीक्षण किया गया था। इसका कोड नाम ऑपरेशन शक्ति था। दोस्तों आप सभी के लिए होमवर्क है, आप बताएंगे कि भारत का पहला परमाणु परीक्षण का कोड नाम क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, कांच क्या है दोस्तों? कांच एक अतिशीतित द्रव है। क्या दोस्तों? कांच एक अतिशीतित द्रव है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों कांच का निर्माण बालू, सल्फर तथा सोडा इत्यादि सामग्रियों से किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ है दोस्तों हमारा, पीड़कनाशी के रूप में डीडीटी के प्रयोग की हानि है। तो दोस्तों पीड़कनाशी के रूप में डीडीटी के प्रयोग की दोस्तों हानि होती है, यह प्रकृति से सरलता से निम्नीकरण नहीं होता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों डीडीटी का प्रयोग पीड़कनाशी तथा कीटनाशी के रूप में किया जाता है दोस्तों, परंतु अब इसे बंद कर दिया गया है। प्रकृति में इसका अपघटन आसानी से नहीं हो पाता, यानी इसका निम्नीकरण आसानी से नहीं हो पाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ। दोस्तों प्रश्न नंबर नौ है हमारा, दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम है। तो दोस्तों दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम होता है रेनिन। ऑप्शन इसका ठीक हो जाए। दोस्तों रेनिन जो होता है यह दूध को दही में परिवर्तित करने वाला एंजाइम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने से मदद मिलती है। दोस्तों क्या मदद मिलती है? तो दोस्तों पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने दोस्तों यह सीमेंट को शीघ्र जमने से रोकता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाए। दोस्तों पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने से दोस्तों सीमेंट को शीघ्र जमने से रोकने में यह मदद मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, मोनोजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? दोस्तों मोनोजाइट रेत में थोरियम नामक खनिज मौजूद होता है, यानी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा।
दोस्तों इंडिया यानी भारत के पास विश्व का सर्वाधिक थोरियम के भंडार संचित है। भारत में थोरियम मोनोजाइट रेत से प्राप्त किया जाता है। प्रश्न नंबर बारह, हीमोग्लोबिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद होती है? दोस्तों हीमोग्लोबिन में आयरन यानी लोह धातु मौजूद होती है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला लोह यौगिक कौन सा होता है? तो आप बताएंगे हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला लोह यौगिक दोस्तों हिमेरिन होता है। दोस्तों सामान्य व्यक्ति के ब्लड में हीमोग्लोबिन की जो मात्रा होती है वह 15 ग्राम प्रति 100 एम एल पाई जाती है। क्या होता है दोस्तों? 15 ग्राम प्रति 100 एम एल जो होता है वह सामान्य व्यक्ति के ब्लड में हीमोग्लोबिन की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, मानव हृदय की सामान्य धड़कन औसतन डैश प्रति मिनट होती है। दोस्तों मानव हृदय की सामान्य धड़कन औसतन 60 से लेकर 100 बार प्रति मिनट होती है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एक वयस्क मानव का हृदय जो होता है वो 24 घंटे में लगभग कितना दोस्तों 24 घंटे में लगभग एक लाख बार धड़कता है। यानी दोस्तों एक मिनट में लगभग 60 से लेकर 100 बार धड़कता है। दोस्तों अगर किसी की धड़कन जो होता है प्रति मिनट 50 से कम हो जाए तो दोस्तों उसे पेस मेकर का सहारा लेना होता है। प्रश्न नंबर चौदह, ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि, तो दोस्तों ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर होता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों डब्ल्यूबीसी यानी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं के कैंसर को ल्यूकेमिया कहते हैं। दोस्तों कैंसर क्या होता है? तो दोस्तों कैंसर कोशिकाओं के अनियमित व अनियंत्रित ग्रोथ को कैंसर कहते हैं। दोस्तों ल्यूकेमिया यह रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, सर्वाधिक ऊर्जा की कैलोरी उत्पन्न होती है। दोस्तों सर्वाधिक ऊर्जा की कैलोरी जो होता है वह शुद्ध घी में उत्पन्न होता है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों प्योर घी यानी शुद्ध घी में सर्वाधिक ऊर्जा की कैलोरी उत्पन्न होती है। दोस्तों दूध में उपस्थित वसा को जब पूर्ण रूप से शुद्ध अवस्था में अलग कर लिया जाता है तो इसे घी कहते हैं। दोस्तों घी यह विटामिन ए तथा विटामिन डी इसमें प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों शुद्ध वसा ही घी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सोलह, मानव शरीर में यकृत द्वारा लगभग कितना पित्त तैयार होता है? दोस्तों ह्यूमन बॉडी में यकृत यानी लीवर के द्वारा लगभग दोस्तों 40 औंस पित्त तैयार होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों मानव शरीर में यकृत द्वारा लगभग 40 औंस पित्त तैयार होता है। दोस्तों यकृत यानी लीवर यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। दोस्तों यकृत द्वारा जो पित्त स्रावित होता है उसका भंडारण कहाँ होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे पित्ताशय में पित्त का भंडारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, एक यूनिट में कितना लीटर रक्त होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे एक यूनिट में लगभग 450 एम एल यानी मिलीलीटर रक्त होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एक यूनिट रक्त से लगभग तीन लोगों की जान बचाई जा सकती है। मानव ब्लड का जो पीएच मान होता है 7.4 होता है। क्या होता है? 7.4 होता है। दोस्तों मनुष्य का जो रक्त होता है वह क्षारीय प्रकृति का एक तरल संयोजी ऊतक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 18, जीव विज्ञान में डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे जीव विज्ञान में डीएनए का पूर्ण रूप होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 19, मुंबई में परमाणु ऊर्जा संस्थान का पुनः नामकरण किस भारतीय भौतिकविद के सम्मान में किया गया था? तो दोस्तों आप बताएंगे मुंबई में स्थित परमाणु ऊर्जा संस्थान का पुनः नामकरण होमी जहांगीर भाभा के सम्मान में किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ में, कब? 1966 में होमी जहांगीर भाभा के अकस्मात निधन पर उनके उत्कृष्ट कार्य के सम्मान में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने परमाणु ऊर्जा संस्थान जो कि मुंबई के ट्राम्बे में स्थित है, इसका नाम डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के नाम पर भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र रख दिया। क्या कर दिया? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र रख दिया। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 20। दोस्तों आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न, प्रश्न नंबर 20 है हमारा, माउंट कंचनजंगा क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे माउंट कंचनजंगा विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है। क्या है? विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों माउंट कंचनजंगा यह सिक्किम बॉर्डर पर स्थित कहाँ है? यह भारत के सिक्किम बॉर्डर पर स्थित है। दोस्तों इसकी ऊंचाई लगभग आठ हज़ार पाँच सौ छियासी कितनी है? लगभग आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर है। दोस्तों अगर हम बात करें विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप बताएंगे विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है लगभग आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है। दोस्तों अगर हम बात करें विश्व की सेकंड नंबर पर यानी दूसरे नंबर पर हाईएस्ट चोटी कौन सी है, तो आप बताएंगे विश्व में हाईएस्ट सेकंड नंबर जो चोटी है उसका नाम है के टू, जिसे गॉडविन आस्टिन भी कहते हैं। इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। कितनी है? आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, जो कि काराकोरम रेंज में स्थित है। दोस्तों आज की वीडियो से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे। आज के लिए आप सभी के लिए होमवर्क है। आपके लिए दोस्तों क्वेश्चन है, मानव त्वचा की औसत मोटाई कितनी होती है? दोस्तों इसका सही जवाब आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना। अगर दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, आपको समझ में आई हो, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को दोस्तों आप अपने सभी फ्रेंड लिस्ट में ज़रूर शेयर करा करें। दोस्तों धन्यवाद।